क्या आप जानते हैं कि भगवान क्रश्ण ने भावारत काल में ही कलियोग का विस्तार पूर्वक वर्डन कर दिया था कलियोग में लोग कैसे होंगे जीवन कैसे वितीत होता होगा लोगों का वेवार एक दूसरे के प्रती कैसा होगा यह सब उस काल में ही बताया जा चुका था भगवान क्रश्ण दौरा कलियोग के बारे में बताई गई पांच कड़वी बातें जो आज शत प्रतिशत सच हो रही है महावारत काल में पांचो पांडवों के मन में कलियोग के बारे में जानने की जग्यासा थी जिन्होंने एक वार भगवान क्रश्ण से पूछा कि कलियोग में मनुस कैसे होगा लोगों के विचार कैसे होंगे और मोक्ष प्राप्ती कैसे होगी यह प्रेश्ण सुनकर भगवान कृष्ण ने पांचो पांडवां को बन में जाने के लिए कहा और यह भी कहा कि जो कुछ भी तुम वहां देखो मुझे विस्तार से आकर बताना पांचो भाई बन में जाकर वापस आए और भगवान कृष्ण को क्या बताते हैं चलिए जानते हैं युदिस्टर महराज के एक हाती को देखा और वै बहुत आश्यार्य चकित हो गया जब उन्होंने भगवान कृष्ण को इसके बारे में बताया तो भगवान ने उत्तर दिया कि कलियोग में ऐसे लोग राज्य करेंगे जो बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ और कहेंगे कुछ और यह लोग दोना ओर से शूसर करेंगे भीम ने देखा कि ये गाय को जो अपने बच्चे को इतना चाट रही थी कि बच्चे का रक्त निकल आया भीम या देख दंग रहे गया और भगवान कृष्ण से आकर इसका अर्थ पूछने लगा कि हे कृष्ण बताईए कि कल्यूग का मनुष अपने बच्चों से ऐसा प्यार करेगा कि ऐसी ममता के कारण बच्चे का विकास ही रुख जाएगा यदि किसी का पुत्र साधू बना तो अब उसके दर्शन करेंगे परंतु यदि स्वैम का पुत्र साधू बना तो दुखी हो जाएंगे रोएंगे कि मेरा पुत्र किस राय पड़ जा रहा है इसका क्या होगा कल्यूग में लोग बच्चों को मुहमाया और परिवार में ही बांद कर रखेंगे और क्या उसका जीवन वही नस्ट हो जाएगा फिर भगवान ने वास्तविक्ता पताते हुए कहा कि तुमारे पुत्र तुमारे नहीं बलकि तुमारी पत्रियों की अमानत है पुत्रियां उनके पत्रियों की अमानत है या शरीर मृत्यों की अमानत है और आत्मा परमात्मा की अमानत है अर्जुन ने देखा एक पक्षी जिसके पंक पर वेद की रूत लिखी हुई थी परन्तु वह एक मनुष्य का मास खा रहा था यह देख अर्जुन हैरान हो गए इस पर भगवान ने बताया कि कल्यूग में ऐसे लोग होंगे जिने विद्वान कहा जाएगा किन्तु उनकी मन्शा यही होगी कि किसकी जल दीम्रत्य हो और उसकी संपत्ती को अपना बना लिया जाए व्यक्ती चाहे कितना भी बड़ा होगा परन्तु उसकी द्रस्टी दूसरे की संपत्ती पर होगी ऐसे लोग बहुत होंगे जो दूसरों के धन को छीनने को आतुर हो जाएंगे वास्तविक संथ तो कोई कोई ही होगा नकुल ने देखा कि भारी चटान परवत से गिरी और बड़े से बड़े वरक्ष भी उसे नहीं रोक पाए परन्तु एक छोटे से पौधे से टकरा कर वह चटान वहीं रोक गई इसका अर्थ बताते हुए भगवान किष्ण ने कहा कि कल्योग में मनसु की बुद्धी छीड होगी उसका जीवन पतन होगा और इस पतन को धन सत्ता के वरक्ष रोकने के सक्षम नहीं होगे किन्तु हरी नाम लेने से मनुष्य का जीवन पतित होने से रुक जाएगा कीर्थन से मनुष्य की बुद्धी प्रवल होगी सहदेव ने वहाँ अनेकों कुएं देखे जिन में से केवल बीच का कुएं खाली था जो की सबसे घहरा था कृष्ट ने इसका आर्थ बताया कि कल्यूग में धनी व्यक्ति अपने शौक के लिए पुत्री विवाह में उत्सवों में बहुत धन खर्च करेंगे परन्तु यदि किसी भूके को देखेंगे तो उसकी साहता करने में किसी की रुची नहीं होगी इंद्रियों की संतुस्टी, मदिरापान, मास, भक्षड और व्यसन में धन खर्च किया जाएगा जो लोग ऐसी आदतों से दूर होंगे उन पर कल्यूग का नहीं बलकि परमात्मा का प्रभाव होगा तो दोस्तों यह कल्यूग की पांच कडवी बातें जो भगवान किस्ट के द्वारा बताए गई थी और आज वो सच हो रही है नेक्स नाइन स्प्रिच्वल से आकाश की रिपोर्ट